अगर आपको section wise अपनी presentation बनानी है, तो section wise presentation बनाने के लिए, आप क्या करेंगे, कि first slide पर click करेंगे, आपने first slide पर click किया, और click करने के बाद आपके पास यह वाल option, section, section को click किया, ठीक है, section पर click करने के बाद, add section का option आपके बाद, आपने add section को click किया, then click, ठीक है, और जब add section click हो गया, तब आप देखेंगे कि यहाँ पर, आपके पास untitled section आ रहे है, ठीक है, तो untitled section को आपने अपना नाम देना है, आपने यहाँ पर right click किया, right click करके, rename section कर देंगे, और जब आप rename section करेंगे, तो section name यहाँ पर आजाए, आपने यहाँ पर कर दिया, कि start, start point, point in ppt, then rename, आप check कर लेंगे, यहाँ पर, यह मेरा section आगे, ठीक है, तो इस टाइप से, आप section को, use कर सकते हो, अपनी presentation करेंगे, वहीं पर अगर आपको, इसको हटाना है, तो simple, आप इस पर click करें, फिर right click करें, और remove selection, click करें, खट जाए, ठीक है, रिमूव कर सकते हो आप, तो यह था, add करना section और हटाना section, in power,